नमस्कार, वर्चियर क्लास्रूम मा आप सौनू स्वागत छे आई टी आई मा चालता सुइंग टेकनोलोजी ना सबजेक फैबरिक फंडामेंटल वी से आपड़े समझूती आफिसूं हवे आपड़े स्लाइड उपड़ जैसूं तो मित्रों फैबरिक फंडामेंटल मा पहलू आपड़े जो ये तो फैबरिक तो फैब्रीक एतले सुंग, फैब्रीक एतले कापड कापड विवीद बनाद, बनावट, कलर अनि डिजाइन मां जोवा मड़े छे कापड लेता पहला सिलाई काम करना रे तेना विसे जानू जरूरी छे बज्यार मां विवीद कापडों मड़े छे कापड विसे, जे सिलाई काम करे छे, तेने ज्यान होँ खुब जरूरी छे के कापड कई दी ते वनाई छे, तेने बनावट कई दी ते थाई छे ते केवा रंगों मां जोवा मड़े छे, तेमाच तेनी डिजाइन केवा प्रकान नी छे तेमच कापड माटे एने बीजुपन ज्यान होँ जरुरी छे के कापड सीवता पहला एक धोवु जरुरी छे तो कापड धोवु केम जरुरी छे कारान के अमुक कापड मा संको चावन गुण रहेलो छे जेम के सुत्राव कापड सुत्राव कापड मा संको चावन गुण छे आ सुत्राव कापड ने अपड़े धोईये तो ए संको चाई जाई छे एतले जो एना विश्यनो ग्यान सीलाई काम करनाने ना होई तो ए व्यक्ती सीलाई करी नाख्या पछी जे व्यक्ति एक कापड नो उप्योग पोताने पहरवा माते करे छे, ते व्यक्ति ने एक कापड धोया पछी फित पड़े छे फरन्तु जो ए विशनु ग्यान ते व्यक्ति ने होई तो ते व्यक्ति ते पमानेच ते कापड सीवेचे अने एना काराणे ते कापड ते व्यक्ति ने बराबा फिटिंग मा आवी जाएचे आथी मिट्चो कापड विशनों ज्यान हवू खुब जरूरी छे बजार मां जुदा जुदा कापडों मले छे तेमा जुरी-जुरी डिजाइनों पन जुवा मले छे जेम के तेमा लाइनिंग वाडी पच्छी, एमा फ्लावर, मोटा-मोटा फ्लावर प्रिंट वाड़ी आने नाना प्रिंट वाड़ी आरी ते अलग-अलग डिजाइन माई जो आमाडे छे तो कापड सीवता पहला ए विसे नू ग्यान तेने जो होई तो ती व्यक्ती ते कापड विसे जानी ने बराबर रिते तेनू स्टीचिंग करी सके सिलाई करी सके कारान के अमुक कापड माँ प्रिंट मूटी होई अथा आड़ी अवडी होई तो कापड कतिंग कत्ता पहला ते व्यक्ती या ते जाननू अने समझवू खुब ज़रूरी छे ए बे रिते वनवामा आवे छे जेमके ताना अने वाना दोराना बेसेट ताना अने वाना बनने एक बिजाने कात खुने होई छे एक बिजाना कात खुने गोठवायला होई छे लंबाईना तार ने लूम मा लंबाईनी दिसामा बांधवामा आवे छे लंबाईना तार एकले ताना ना तार जेरे पहडाईने ताना मा कान खुने गोठवामा आवे छे पहणा एकले वानाना ततार लंबाईना तार जे ताना केहवाई छे जे उबा होई छे अने पास पासे होवा थी ते मजबूत होई छे पहडाईना तार जे ताना वाणा केहवाई छे जे आडा होई छे अने ते दीला होवा थी ओच्छा मजबूत होई छे कापणनी रत्नामा प्लेन वणात एस साधो प्रकार छे कापणनू पोट आपणे जोईँ कापणनू पनो ए आगड़ेज आपणे कापण जोईँ एमा वर्प अने वेप ताना अने वाणा अने सेल्वेज लाइन जोई बराबर तो जे पहडाईनी दिसा छे बेफ्ट नी जे दिसा छे एने कापणनू पोट कहवामा आवे छे कापणनू पोट रेशानी दिसा आपे छे ताना कापणनी किनारीने समान्त जता होई तो ते उभा तानानू कापण रचे छे स्लाइड मा जोवाज मा आवे सेलवेज लाइन, पछी क्रोस्वाइज ग्रेन लाइन बतावेली छे. ए वर्प छे औने लेंद्वाईज ग्रेन लाइन बतावेली छे, ए वेफ्ट छे. ले तना अने वाना 22 सम्मेस छा 25 डिग्रीना खुणे लेवा मावे छे. वाणा कापार नी किनारी ने लम जता होई तो ते आडाता नानू कापड रचे छे जो वाणा नी निसा किनारी साथे च्रासी होई तो ते उरेफ तरीके उडखाय छे आपड़े बायस चोयों के ए पिस्तालिस दी ना खुने होई छे हवे कापड बे रेसाओ माठी बनावामा आवे छे अने ए रेसा एकले कुज़ती तेमज मानव सर्जित आ रेसाओने विवीट लूंग मां कातवामा आवे छे अने एक बिजासाथे वनवामा आवे छे दरेक रेसामा पोटाना गुंडर मों छे जेने अमुकन से कातीने बाणीने औने फिनीसिंग करीने बदली सकाई छे तेम छता ओरिजिनल गुंडर मों पुरावा तरीके रहे छे रेसा माथी यान बनावामा आवे छे अने यान माथी फैबरिक बनावाई छे रेसा अलग-अलग प्रकानना कोटान, सेल्क, लीलन, पोलीस्तर, नाइलोन, इतीसी वगेर प्रकानना अपड़े जोई एछे टेमाथी जुदा-चुदा यान बनावामा आवे छे आई याननी मजबुताईपन जुदी-जुदी होई छे अने आई यानने वणीने टेमाथी फैबरिक तैयार करवामा आवे छे कापड जुधा जुधा रेसा माथी बनावाय छे रेसा बनावा माटे नाना टन्तू ओनो उप्योग थाई छे रेसा एकले यान सिंगल यान, पलाई यान, कोड़ यान, अने फैंसी यान ए यानना अलग अलग प्रकार छे सिंगल यान सिंगल यान आनी रचना सामन्यरी ते एकच कक्साना टन्टू ओमाथी करवामा आवे छे अलग अलग गुणवाट तावाडा टन्टू ओ होता न थी तेमा एकच ताइपना होई छे आ प्रकाना दोरा ओटानी संपण लंबाई दर्म्यान एक सर्खाव्या स्वाडा होई छे सिंगल यान जेड ट्विस्ट अने S ट्विस्ट आ बे ट्विस्ट मा बनावमा आवे छे पलाई यान मा सिंगल यान मा फप्त एकच तन्टू मनाई छे जरे पलाई यान मा बे अठवा वदू सिंगल यान नो उप्योग करीने वणांक आपी पलाई यान बनावाई छे जो पलाई यान वणेलो ना होई तो तेमा थी बे अठवा वदू सिंगल यान ना भग पाड़ी सकाई छे हवे आपने जोई कोड़ी यान कोड़ी यान मा बे अठवा वदू पलाई यान नो उप्योग करीने वणांक आवे छे जो कोड़ी यान वणेलो ना होई तो तेमा थी पन बे अठवा वदू पलाई यान मेडवाई छे फैंसी यान फैंसी यान मा विविद पक्रिया करीने बनावा मावी छे आमाजे तंटोनो उप्योग कराई छे ते अलग अलग गुणवत्ता वाड़ा होई छे 11, 12 विविद रंगना होई छे अलग अलग आकार अने व्यास वाड़ा पन होई छे हवे जोयू आपड़े के कापणनो वर्गी करन बे रिते करवामा आवे छे एक तो कुझजती कापण अने बीजु कुझेम कापण कुझजती कापण मा पन बेभग पड़ेला छे वनस्पती जन्य कापण मा सुत्राव, सीसल, नाडियली माथी बनावेलू हेंप, जूट, अम्बाका, सेल्ली लोजीक, सोयाबीन, मकाई, मकफडी, केसिंग नो समावेस थाई छे ज्यारे प्राणी जन्य कापण मा रेसम अने उन, आ बे फेबरिक नो समावेस थाई छे कुट्रेम कापण मा पंड, बे भाग पड़िला छे रिजन्रेटेर अने सिंठेटिक, रिजन्रेटेर मा नॉन थर्मो प्लास्तिक नो समावेस थाई छे जैरे सिंठेटिक मा नाइलोन, बैक्क्रोन, तेरेलीन, पोलिस्टर, ट्रेटोन, एकरेलीक अने केस्मीलोन आ रिते कापणनु वर्गी करण कुज़ती कापण आने कुच्चीम कापण मां करवामां आवे छी अवे आपडे कलेक्षन फाइबर विशे जोई सुन तो आफ कलेक्षन जे करलू छे तेमा टेक्स्टाइल फाइबर नेचल बतावेला छे तो तेमा प्यल्लू तछे इंजियन कौटन पछी फ्लेक्स नू बतावेलू छे जूट बतावेला छे फाइबर अने बाजूमा आटी फिस्टियल सिंठेटिक फाइबर नाइलोन अने पोलिस्तन ना बतावेला छे नीचे अलग अलग प्लांट ना रेशा बतावेला छे अने पेपर मेकिंग ना फाइबर बतावेला छे तो कुज़ती कापड मा आपड़े जोयू मानस सजगी तेमज वनस्पती जन्या रेशा नो समावेस थाई छे तो वनस्पती जन्या कापड मा आपड़े पहला सुत्राव कापड विसे समझी सुँ सुत्राव कापड एब भारत मा वदू थाई छे बारत मा कपपास वदू थतो होवा थी सुत्राव कापड भारत मा बनावा मा आवे छे बारत गरम पदेश होवा थी गर्मी मा सुत्राव कापड थंडक आपे छे तेमज सरीनी गर्मी पसीनो चूसी ले छे आथी गर्मी मां सुत्राव कापड पहर वाथी आपणने कमफर्टेबल लागे छे लगर्मी मां आपणे सुत्राव कापड नोप्यो वधु कत्ता होये छे कपास मां थी रू काड़ी जाते वणी ने तैयार करेलू खादीनू कापड सुत्राव कापड़ जे बनावमा आवे छे एक कपास माथी रू काड़ी लईने एमा थी रू माथी बीच काड़ी नाखी पछी तेने वाणीने तैया करवामा आवे छे आरी ते हस्त उज्योग माथे रोजी दोती मडी रहे छे आ कापड़ उडख माटे तेने सडगावतन ते जड़फ्थी सडगे छे सुत्राव कापड़ जो शड़फ्थी सडगिई उठे छे औने चमके छे कापड़ सडगतु होई त्यारे राखोडी ए स्पावदर छोडे छे रूल नरम होवा थी तेनों कापड बनावू सहलू छे, ते हलकू होई छे, परन्तु तेना स्पर्थी गर्मावो आवे छे, अने तेनी सपाती उपड नरम तातना होई छे सुत्राव कापड नी संबाण माटे, तेने एक वखत गर्म पाणी माँ धोया पछी, बीजी वखते थन्दा पाणी माँ धोवा जोई ए, बाजु माँ आपडे आ सुत्राव कापड कया टाइप ना होई छे, एना फोटास बतावेला छे सुत्राव कापड आपडे धोया पछी एने गर्म पाणी माँ धोया छे आपडे पनि पच्छी बीजी वखत आपडे एनकोई त्यारे थन्दा पाणी माँ धोवा जरुई छे तेमज एने सुकव ये त्यारे उल्टा करीने तेने सुकवा जोईए अने तेने गर्मी वदू प्रकास वाड़ा जग्या ये न सुकव ता छाइनामा सुकवा जोईए जे थी सुत्राव का पड़ वदू लांबो समय सुधी तपकी रहे सुत्राव रेसाना हवे आपड़े रासायानिक गुंदर्मु जोईशूं सुत्राव रेसाना रासायानिक गुंदर्मुमा जोईए तो तीवर एसीड सामे रेसानों नास थाई छे बिजू क्लोरिन ब्लीट नो उप्योग करी सकाई छे अने उधै सामे ते प्रतिकार सक्ती धरावे छे सुत्राव का पड़ने सुस्म जीवानुम वातावरन मुझव असर करे छे सुर्य प्रकासनी असर पड़ सुत्राव रेसाने थाई छे सुत्राव रेसाना प्राक्रुतिक गुंदर्मू शुत्राव रेसा सफेद, चामडी कलर, पीडास पड़्ता, सफेद, रंगना जुवा मले छे आ रेसा मजबुर्स रेसा छे, ते बेज सोसक रेसा छे, बेज वाड़ा होई, त्यारे तेने इस्त्री करवी जोए आज हम इस वीडियो में यह जानेगे कि उन कैसे बादे हमें कपड़े बनाने के लिए रेशे प्रदान करते हैं, लेकिन हमें जानवरों के योगदान को नहीं भूलना चेहिए, क्योंकि हमें जानवर से भी रेशे प्राप्त होते हैं, यदि आपने इस नर्सरी राइम को सुना है तो मुझे यह बताने की जरूरत नहीं है कि हमें उन कहां से मिले बच्चो आज हम कॉटन और जूट के बारे में जानेगे हमने अपने पिछले वीडियो में देखा था कि रेशो से कपड़े किस प्रकार बनाये जाते है अब हम विशिश रूप से यह जानेगे कि सूती वस्तर किस तरीके से बनाये जाते है भारत में सूती वस्तर बहुत आम है सूती कपड़े हलके होते है और हवा को अपने में से गुजरने देते है साथ ही हमारे शरीर के पसीने को भी वे सोख लेते है इन्हें किसी भी रंग में आसानी से रंगा जा सकता है और आसानी से इनकी धुलाई भी की जा सकती है इसी लिए भारत की गरम जलवायू में रोजमर्रा में सूती कपड़े पहनना उप्युक्त रहता है तो चलिए यह जानते है कि सूती कपड़े कैसे बनते है हमें कॉटन यानि की कपास कपास के प्राप्त होती है कपास गरम जलवायू में उगाई जाती है जहां मद्यम मात्रा में बरसात होती है इसे मई और सितंबर के महिनों के बीच में बोया जाता है अक्टूबर के मेहनों से इसकी कटाई शुरू हो जाती है मिट्टी के प्रकार के अनुसार पश्चिमी और दक्षिनी भारत जैसे कि गुजरात, महराष्ट्र, आदी में पाई जाने वाली काली मिट्टी कपास के पौधों के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है उत्तरी भारत में पंजाब की अल्यूवियल सॉइल में कपास अच्छे से उखती है जब कपास के फौल पूरी तरह विक्सित होने के बाद फट जाते है इनके बीच कपास के रेशों से घिरे रहते है बीच से रेशों को अलक करने की प्रक्रिया बहुत सरल होती है लोहे के दांत के समान होते है और इससे कपास के गोले को कंगा करता है इससे कपास के बीच कंगे में अटक जाते है और रेशे अलग हो जाते है आजकल तो यह काम मशीनों के द्वारा भी किये जाने लगा है अब हमारे पास बहुत से रेशे हो जाते है तो फिर इसमें से दागा कैसे मिलता है? इस प्रक्रिया को कताई यानि की स्पिनिंग कहते है रेशो को एक साथ कात कर उससे धागा बनाया जाता है भारत के गावों में इसके लिए हैंड स्पिंडल यानि की टकली और स्पिनिंग वील यानि की चरके का इस्तमाल भी किया जाता है आपको तू पता होगा हमारे राश्टर पिता माहत्मा गांदी भी अपने कपड़े बनाने के लिए चर्खे से धागा यानि की सूत काते थे अब इस कारे के लिए बिजली से चलने वाली मशीनों का इस्तमाल किया जाने लगा है तो फिर हमारे पास धागा आ जाता है और कपड़ा बनाने के लिए हम किस विधी का इस्तमाल करेगे निटिंग का की वीविंग का सूती कपड़े यानि की कॉटन क्लोट्स बनाने के लिए वीविंग प्रणाली का इस्तमाल किया जाता है यानि कि सूती कपड़ों को बनाने के लिए धागों के दो सेट को व्यवस्थित किया जाता है इसके लिए जब आप किसी सूती कपड़े को पास से देखेगे तो ये पाएगे कि धागे सही कौन पर एक दूसरे से जुड़े है और एक दूसरे पर से गुजर कर एक आकरशक स्वरूब बना रहे है भारत के गावों में सूती कपड़े बनाने के लिए हैंड लूम्स का इस्तमाल भी किया जाता है आजकल अधिकांश कपड़े बिजली से चलने वाली लूम्स से बनाये जाते है तो संशिप्त में सबसे पहले कपास के फल से बीज अलग किये जाते है इस प्रक्रिया को जिनिंग कहा जाता है फिर हैंड स्पिंडल या चरखा या फिर मशीन का इस्तमाल करके कपास के रेशो की कताई करके सूती धागा प्राप्त किया जाता है और अंत में सूती धागे की वीविंग करके सूती कपड़ा तयार किया जाता है जिससे विबिन प्रकार के परीधान बनाय जाते है कॉटन यानि कपास के लावा एक और रेशा है जो पौदों से प्राप्त होता है और भारत में बहुत प्रचलित है और यह है जूट जूट के रेशे बहुत टिकाओ मजबूत होते है लेकिन बहुत खुरदुरे होते है इसलिए सामाने था लोग जूट से बने कपड़े पहनना पसंद नहीं करते है लेकिन जूट अन्य बहुत सी चीजों को बनाने में इस्तमाल किया जाता है जैसे कि कई सुन्दर चादरे, परदे, गलीचे आदी जूट से बनाए जाते है जूट के बीजू को बारिश के दोरान गरम जलवाईू में बोया जाता है जूट का पौधा तीन-चार महिनों में और दस फीट लंबा हो जाता है और इसके बाद इसे काट दिया जाता है जूट मुख्य रूप से पस्चिम बंगाल में उगाया जाता है जूट का रेशा हमें इसके पौधे के तने से प्राप्त होता है पकने के बाद कटे हुए तने को सुखाया जाता है और उसके गठर बनाए जाते है इन गठरों को तलाब के रुके हुए पानी में डुबो दिया जाता है इस दरान तना सड़ता है और इसके अंदर मौझूद चिपचिपा प्रदार्थ जिस से जूट के रेशे चिपके रहते है वह नश्ट हो जाता है इस प्रक्रिया को रेटिंग कहते है इसके बाद तनीक के से जूट के रेशो को हातों द्वारा अलग किया जाता है वह इसलिए क्योंकि जूट के रेशे बहुत लंबे होते है जूट के रेशो को अलग करने के बाद इन्हें धूप में 2-3 दिनों तक सुखाया जाता है फिर जूट के रेशो के बंडल बनाकर उन्हें जूट मिल्स में भेजा जाता है जूट के रेशे लंबे होते हैं और इनका उप्योग टिकाओ, मजबूत और खुरदूरे धागे बनाने के लिए किया जाता है इसके बाद जूट के धागों को वीव करके उनसे कपड़ा बनाया जाता है जिससे अलग-अलग चीजे बनाया जाती है जूट से सुन्दर बैग, चटाई, थेले, परदे, चादर, रसी, आदी बनाया जाते है तो आज के लिए इतना ही बच्चो, बाई बाई आज के लिए बनाया जाते है आज के लिए बनाया जाते है आने रजाय चटाय आरीतनु जूतना कापड माथी बना आमावे छे जूतनु कापड खर्बचडू होई छे आथी एने गार्मेंट मा लोको वधार उप्योग कतना ना थी हवे आपडे प्राणी जन्य कापड विसे सिखी सुं प्राणी जन्य कापड मा रेस्मी कापड नो समावेस थाई छे आने उन नो समावेस थाई छे तो आपडे रेस्मी कापड विसे समझी सुं रेस्मी कापड तो फोटा मा बतावेलो छे रेस्मी कापड कयर ताइपनो होई छे हवे आपड़े त्यारी तौप उपर जैने हेसमी कापड कईू केवाट आयपनू होई छे ए जोईसू चनकाट वाडू होई छे सुत्रावना कापड थी ए थुड़ू अलग पड़े छे तो आ रेसम ए सेटो रूप रहनार कोसेटो ना तार माथी बने छे तो एमा आपड़ू छे उदाहर माँ चिन्नी राणी तो चिन्नी राणी नोदाहर सामाट आपड़ू छे तो चिन्नी राणी ज्यारे पोताना बगी चामा चा पिता हता त्यारे अकास्मा त्रीते चाना पियाला मा ए ज्याँ बैसेला होई छे एसेटो ना ज्याड उपथी कोसेटो एमना चाना पियाला मा पड़े छे अने चाना गरम प्यालामा पड़ताज एमा थी ताल छुटा पड़वा माले छे आ चाना प्यालाने थोडी बार माते बार मुक्की राखता ए रेसा अलग पड़ता होई छे अने तेमा थी ए रेसा काड़ी ने जोटा ए रेसा मजबुच जणाई छे आम आरी ते रेसमना ताननी सोद थाई एवु मानवामा आवे छे रेसमना कीरा ज्यारे पून विक्सित थाई त्यारे तेनी लाड तेना उपर वितलाई जाई छे कीडो ज्यारे लाड काड़तो बन थाई एतले कोसेटोंने उकड़ता पाणी मा नाखवा थी रेसानी आगड पाछनना तार छुटा पड़े छे अने तार बने छे फोटामा आपड़े जोई उपकेवी इतले आ कोसेटों बनेलो देखाई छे बिजा पोटामा कोसेटाओ नी टोपली बासकेट मा बरेला छे अने इयड ना पान उपपर देखाई छे आ इयड माथी एनी लाड निकरती होई आने कोसेटों तयार थाए छे हवे आपड़े सिल्क ना रेसाना रासाइनिक गुन्धर्मों जोईशू सिल्क ना रेसाना रासाइनिक गुन्धर्मों मा तेनो टिवर एसीड वडे तेनो नास थाए छे क्लोरिन ब्लीचनों उप्योग करवानू ताडू उद्धैनी असर थती नथी सुस्म जीवानू असर करता नथी सुर्य प्रकास रेशाने असर करे छे रेशाने नब्लू पाडे छे सिल्स ना रेशाना हवे आपडे पाक्रुतिक गुंधर्मोवी से जोईसूं तो सिल्स ना रेशा ये पीडा, ब्रावून, ग्रीन अथवा ग्रे कलन्ना जुवा मढ़े छे बीनू सिल्स नी मजबुताई 25-35 तका ज्यारे सुकूर सिल्स नी मजबुताई वदू होई छे सिल्स ना रेशा बेज सोसक छे सरीनी घरमी जाडवे छे सिल्क ना रेसा ने इसे नीचा उष्णता माने करवी जोई है हवे आपड़े वीडियो एक जोईसूं सिल्क माटे नमस्ते बच्चों हमने अपने पिछले लेसन में उन के बारे में जाना था उनी कपड़े हमें सर्दियों की ठंडग से बचाते है उनी कपड़े पूरी दुनिया में प्रचलित है लेकिन क्या आपको पता है कि हमारे राजा महराजा क्या पहना करते थे उनके राजसी कपड़े किस चीज से बने होते थे वे सिल्क यानि की रेशम से बने होते थे सिल्क कपड़े का एक जदूई रूप है क्योंकि इससे बने कपड़े वजन में बहुत हलके होते है साथ ही सिल्क के कपड़े सरदियों में आपको गरम रखते है और गरिमियों में आपको ठंडा रखते है यानि कि सिल्क के कपड़े बहुत ही आराम दायक होते है और सबसे बड़ी बात देखने में वे बहुत सुन्दर लगते है सिल्क के रेशे बहुत मजबूत और टिकाओ भी होते है इसी लिए सिल्क बहुत महंगा होता है और सभी राजारानिया इसे पसंद करते थे क्या आपको पता है कि एक पुरानी कथा के अनुसार सिल्का आविशकार चीन में हुआ था सी लुंग ची ने किया था एक दिन चीन के समराट ने सी लुंग ची से कहा कि विराजसी बगीचे में जाकर यह पता लगाए कि शतूत की पत्तियों को कौन नुकसान पहुचा रहा है सी लुंग ची ने बगीचे में जाकर निरिक्षिन किया और यह पाया कि कुछ छोटे सफेद कीड़े शतूत की पत्तियों को खा रहे है फिर उसने देखा कि कुछ मोठे कीड़े अपने आसपार सुन्दर और चमकदार कौकून बना रहे है तब ही एक कौकून उसके चाय के कप में गिर गया और उसने देखा कि कौकून में से एक चमकीला तार बाहर निकल रहा है बाद में उसे कुकून से निकलने वाले तारों को धागा बनाने के लिए तरीका मिल गया यह अद्भुत रेशे सिल्क के थे सिल्क उद्योक की शुरुआत चीन से हुई थी अब आपको तो पता चल गया होगा कि वास्तों में सिल्क हमारे लिए एक कीड़े सिल्क मौत का उप्यार है सबसे आम सिल्क मौत मलबरी सिल्क मौत है चलिए अब यह पता लगाते है कि कैसे एक कीड़ा हमें सबसे चमकीला और सबसे ज़्यादा कीमती रेशा यानि सिल्क देता है हमें सिल्क मौत के लारवा जो की सिल्क वार्म ही होते है उनसे मिलता है जिस प्रकार तितलियों के अंडे से इल्लियों का जन्म होता है ठीक उसी प्रकार सिल्क मौत के अंडों से सिल्क वार्म का जन्म होता है सिल्क मौत शेतूत की पत्यों को खाना पसंद करते है और उन पत्यों के अंदर सेकडो अंडे देते है अंडो को कपडो की पत्यों पर रखा जाता है जिससे ये गरम और साफ रहते है इसें अंडो से बच्चे जल्दी बहार निकलाते है एक बार जब सिल्क वाम बाहर आने कलाते है फिर बड़ी बड़ी ट्रे में शेतूत की पत्तियों को बिचा कर उन पर इन कीडों को रखा जाता है इन्हें केवल ताजी प्या ही खाने को दी जाती है फिर अगले 25-30 दिनों तक ये भूके हातियों की तरह खाते रहते हैं और मोटे हो जाते हैं इनका आकार इनके पहले आकार जब ये अंडों से भार निकले है थे उससे कई गुना बढ़ जाता है जब ये कीड़े अपने जीवन की दूसरी अवस्था में जाने के लिए तयार हो जाते हैं तो ये खाना बंद कर देते हैं और आपको पता है उनके जीवन की अगली अवस्था क्या है अब ये प्यूपा या कुकून में बदल जाते हैं सिल्क वाम अपने आसपास तितली के कैटरपिलर की तरह कुकून मना लेते हैं इन्ही कुकून से सिल्क के रेशे प्राप्त होते हैं फिर मजबूत तार बनाने के लिए चार से आठ कुकून के तारों को जोड़कर एक साथ गुमाया जाता है और फिर इस तार को एक रील में लपेटा जाता है रील में लिप्टे इस धागे को रोसिल्क कहते है आजकल रोसिल्क बनाने के लिए एक स्पेशल मशीन का इस्तवाल भी किया जाने लगा है सामनते दो या ज़्यादा रोसिल्के तारों को एक साथ घुमाकर सिल्का मजबूत धागा बनाया जाता है जिससे कपड़े बनाया जाते है सिल्के धागों को बुनकर सिल्का कपड़ा बनाया जाता है जिससे सुन्दर परीधान बनाया जाते है वकुन से धागा प्राप्त करने के लिए सिल्क वाम को पालना पढ़ता है इसका मतलब यह हुआ कि सुन्दर और मजबूत सिल्क धागे को पाने के लिए कई सारी प्रक्रियों से गुजरना पढ़ता है अंडो से लारवा निकालने से लेकर धागा बनाने की ये लंबी प्रक्रिया सेरी कल्चर कहलाती है यानि रेशम उत्पादन की प्रक्रिया कहलाती है सिल्ख का निर्मान भारत में असम, जारकन, आदी के कई ग्रामी निलाकों में किसानों दोरा किया जाता है सेरी कल्चर ने उन्हें जीवन यापन की एक आसान रहा दिखाई है अलग-अलग सिल्क मौच से मिलने वाले धागे की सनरचना जैसे कि उसकी मोटाई, चिकनाई, चमक अलग-अलग होती है इसलिए टसर सिल्क, मूगा सिल्क, कोसा सिल्क आदि अलग-अलग सिल्क मौच से बनने वाले कुकून से प्राप्त होते है भारत में सिल्क से सुन्दर बनारसी साडिया और कई अन्य पारंपरिक परिधान जैसे कि घागरा चोली, चूडी दार कुड़ता, शेरवानी आदे बनाये जाते है इन्हें विशेश अफसरों पर पहना जाता है पुराने सुल्तानों, राजाओं और उनकी जानियों की अधिकांश पोशा के सिल्क से ही बनती थी इसलिए सिल्क भारतिय परंपरा का एक अटूट हिस्सा बन गया है तो सिल्क के बारे में बच्चो आज आपने बहुत कुछ जाना होगा फिर मिलेगे, बाई-बाई प्राणी जन्या कापण मां उन विशे जानिये तो उन मां उन एक कई रिते मेडवा मां आवे छे उन गेताना वाड मां थी मेडवा मां आवे छे उन बिजा प्राणी मों जेवाके बक्री, उन आवे याग एना मां थी पण मेडवा मां आवे छे परन्तु ते मां थी मेडवेलू उन गेताना वाड जेतलू सुवाडू होट्टू न थी गेताना उन सुवाडू अने मुलायम होई छे धन्नी रूपू मां उन नो पहेर्वे खुब अगत्यनों छे उन गेताना अलग-अलग सरीनना भागो उपथी लेवा मां आवे छे हवे आपड़े फोटा मां जे देखाई छे ए गेतानी उपथी वाड केवी इतने काड़ेला अने बार मुकेला छे ए जोगा मले छे तो गेतामा जे पीठ उपणनों वाड छे ए उत्तम गणवामा आवे छे जयरे एना पग उपणनों जे उन लेवामा आवे ते थोड़ू नानू अने खरबचडू होई छे तेना खबा उपणनों उन ए सारू मले छे आम सरी ना जुदा जुदा भागो पथी उन बेड़वामा आवे छे उननी काड़ी माते तेने हम्मेशा ड्राई क्लीन करवू जोईये थन्दी रुटुमा उननों उप्योग थे गया पछी तेने धोईने तेमा दामननी गोडी राखवी जेठी जन्टू ना पड़ी जाए गेताना सरी ना जुदा जुदा भाग उपथी जुदी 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 जातनों उन मड़े छे ते आपड़े जोईयू उनना रेषाना रासाइनिक गुंधर्मू उन सलफर एसीड तेनों नास करे छे क्लोरीन बलीटनों उप्योग ताड़वा जोईये उदैप्रूप बनावू जोईये सुस्म जिवानू असर करे छे सुर्य प्रकास रेषाने असर करे छे उनना रेषाना प्राक्रूतिक गुंधर्मू उन सफेद, ब्राउन अने ब्लैक होई छे उनना रेषा नबड़ा रेषा छे ते बेश सोसक छे सरीनी गर्मी जाड़वे छे उननना रेषाने एना कापड़ने इस्त्री करवानी जरून न थी ते मज थन्डी रूटूमा ते पहरवामा आवे छे हवे आपड़े एक उननो वीडियो जोई सो नवस्ते बच्चो आज हम इस वीडियो में यह जानेगे कि उन कैसे बनता है आपने पिछले वीडियो में देखा था कि किस प्रकार पौधे हमें कपड़े बनाने के लिए रेशे प्रदान करते है लेकिन हमें जानवरों के योगदान को नहीं भूलना चेहिए क्योंकि हमें जानवर से भी रेशे प्राप्त होते है यदि आपने इस नर्सरी राइम को सुना है तो मुझे यह बताने की जरूरत नहीं है कि हमें उन कहां से मिलती है जी हाँ भेड यानी शीप से हमें भेड जैसे जानवरों से उन मिलती है जिससे हमारे स्वेटर बनते है जो हमें कपकपाती सर्दियों में गरम रखते है हम सर्दियों में उनी स्वेटर पहनते है जो हमें गरमाहट और आराम का हैसास कराते है उन के रेशे कॉटन और सिल्क से मोटे होते है उन किसे बने कपड़े काफी लचीले होते है हवा उनी कपड़ों के रेशों के बीच अटक जाती है और हवा गर्मी की यनी हीट की पूर कंड़क्टर होती है इसलिए जब हम स्वेटर पहनते हैं तो यह हमारे शरीर की गर्माहट को बाहर जाने से रोकती है और हमारा शरीर गर्म रहता है चलिए अब हम यह जानते है कि जानवरों के खाल के बालों से हमारे कपड़े कैसे बनते है भेड की उन का ज़्यादा इस्तमाल किया जाता है तो चलिए यह पता लगाते है कि हमें भेड से उन कैसे मिलता है भेड के शरीर पर बालो या फ्लीस का मोटा आवरण होता है सर्दियों के बाद इस बाल की सतह को उस्तरे या शेविंग मशीन द्वारा भेड से अलग किया जाता है ठीक वैसे ही जैसे एक नई सिर के बाल मूनता है हमारे बालों की तरह भेड के बाल भी फिर से बढ़ जाते है सबी फ्लीस समान गुनवता के नहीं होते है जरा अपने हाथ, शरीर और अपने सिर के बालों को चू कर दीखिए इन सबी में फर्क है ना? उसी प्रकार फ्लीस के रेशो की लंबाई अलग-अलग होती है कुछ रेशे अत्याधिक, मोटे और बेकार होते है सामनित भेडों के कंधो और बगल से उगने वाला उन अच्छी किस्म का होता है अब इन उन के रेशो की छटाई की जाती है और उन में से अच्छी किस्म के उन को हमारे लिए अलग कर लिया जाता है और बाकी बचे बेकार, मोटे, कमजोर और खराब उन को निकाल दिया जाता है फ्लीस में धूल, जीवानू, तैलिय पदार्थ, भेड का सूखा हुआ पसीना मिला रहता है इसलिए इन सबको हटाने के लिए फलीस को गरम पानी, साबुन, बहुत सारा डिटरजन मिला कर साफ किया जाता है फिर इस धुलेवे फलीस को सुखा दिया जाता है भेड के प्राकरतिक फलीस का रंग सफेद, काला, या भूरा होता है इसलिए उनके रेशो को अलग-लग रंगों में रंगा जाता है फिर घुमावदा रेशो को सीधा करके कंगी किया जाता है यह प्रक्रिया कंगी करने जैसे ही होती है इससे उनके रेशो को सुलजाया जाता है पुराने समय में इस कारिय को करने के लिए हाथ कंगी का इस्तमाल किया जाता था जिसमें मेटल के तार बने होते थे लेकिन आजकल इस कारिय के लिए मशीनों का इस्तमाल भी किया जाने लगा है अंत में उन के रेशो के तारों को एक साथ घुमा कर कताई की जाती है कताई की इस प्रक्रिया से हमें उनका मजबूत धागा प्राप्त होता है पुराने समय में कताई के कारिय के लिए चरखे या हैंड स्पिंडल का इस्तमाल किया जाता था आजकल कताई के इस कारियों के लिए बिजली से चलने वाली कताई मशीनों यानी स्पिनिंग मशीन का इस्तमाल किया जाने लगा है तो अब आप यह जान गए होगे किस प्रकार फ्लीस कपड़े बनाने के लिए उनी धागों में बदल दिया जाते है यह एक लंबा सफर होता है चलिए एक बार फिर से दोराते है पहले शेविंग मशीन दोरा भेडों के बालों को फ्लीस पाने के लिए निकाला जाता है इस प्रक्रिया को शीरिंग कहते है फिर अलग-अलग गुनवत्ता वाले फ्लीस को अलग किया जाता है और बेकार, खराब, मोटे फ्लीस को हटा दिया जाता है फिर फ्लीस को गरम पानी और डिटरजन्ट आदी से साफ किया जाता है फ्लीस को साफ करने की प्रक्रिया को स्कावरिंग कहते है आजकल यह प्रक्रिया मशीन द्वारा की जाती है इसके बाद उनके रेशो को विबिन रंगों में रंगा जाता है फिर साफ फ्लीस को सुलजाया जाता है और रिशो को लंबे सीधे धागे की तरह खीचा जाता है इस प्रक्रिया को कार्डिंग कहते है कार्डिंग के द्वारा हमें फ्लीस से उन एक पतला कमजोर तार के रूप में मिलता है इन पतले तारों को एक साथ कताई करके उनी धागा बनाया जाता है तो अब हमारा धागा तयार है लेकिन उनी कपड़े बनाने के लिए किस तकनीक का इस्तमाल किया जाता है स्वेटर और अन्य उनी वस्तरों को बनाने के लिए बंद फंदो यानि कि क्लोस लूप पैटन का इस्तमाल किया जाता है यह प्रणाली इसलिए अपनाई जाती है ताकि धागे एक दूसरे से मजबूती से जुड़कर कपड़े का आकार ले सके उनी कपड़ों को बनाने के लिए उन एक ही लंबे धागे का उस्तमाल किया जाता है कितनी अचरच की बात है ना कि एक अकेला धागा बड़ा सा धागा एक स्वेटर में बदल जाता है इस विधी को बुनाई या निटिंग कहा जाता है निटिंग बड़ी सिलाईयों की मदद से हाथ से भी की जाती है और इसे मशीन द्वारा भी किया जा सकता है हमें उन केवल भीडों से ही नहीं बलकि कुछ अन्यस तंधारी जानवर से भी मिलती है जिनके शरीर बड़े बड़े रिशे से बने होते है कश्मीर के पहाड़ी लाकों में अंगोरा गोट को उन के लिए पाला जाता है टिबेट लदाक में उन याक से मिलता है उसी प्रकार साउथ अमेरिका में ललमा अलपाका को उन के लिए पाला जाता है तो अब जब भी आप बजार से एक सुन्दर सा स्वेटर लेने जाएगे तो आप बता सकते हैं वो किस से बना है और आपको उन जानवरों को जरूर से दन्नेवाद कहना चाहिए हैना बच्चों फिर मिले गे बाई बाई तो आपड़े उन कई रिते बने छे ए सिख्या हवे आपड़े कुत्रिम कापड कुत्रिम कापड मा बे प्रकार पड़े छे एक रिजन रेतेर अने बिजु सिंथेटिक तो रिजन रेतेर एक कई रिते बनावा मावे छे कुझ्जती वनस्पती तथा रसाणों लईने तेमनु जोईता प्रमाणमा मिस्रन करी बनावामा आवे छे आ कापणने बढ़ता वाल लागे छे तेमा सूतरना गुणधर्मों होवा थी नायलोननी माफ़क ते जड़क्थी बढ़तु नथी सिन्थेतीक मा ते सम्पोण पणी रासायनिक तत्वोथी बनावामा आवे छे जिजन नेटेड एक कुज़ती वनस्पती जन्या कुज़ती रेसावो अनी रासायनिक बन्ने नु मिस्रन करीने बनावामा आवे छे ज्यारे सिन्थेतीक रासायनिक तत्वोथी बनावेलू होई छे रसायोणों ना जुदा जुदा मिस्रन माथी जुदी जुदी जातनू कापड बनावामा आवे छे जेमके नाइलोन, तेरेलीन, डेक्रोन अनि पोलिस्तर आ कापड बनावामा टे नडाकर घनमा रसायोण भरवामा आवे छे नडाकार नी एक बाजु उपड फुवाराना काणानी माफग काणावाडी जाडी फीत करवामा आवे छे नडाकार मा पाचला भग माथी रसायोण उपड दबाण करवामा आवे छे सेवनी माफ़त तार काणा माथी बहार आवे छे आ तार तुटी न जाई अने कडक रहे ते माटे आखो होल खुबज थंडो राखवामा आवे छे आका पर गर्मी थी उग्डे छे अने बढ़ता रसायन जेवी घंध आपे छे हवे आ फोटा मा आपणे जोई है तो नडडा कपर छे देखाडेलू आने एमा रसायन नाखवामा आवे छे तेमाज काणा वाडी जाडी देखाई छे एमाथी नडडा कार ने पाचला बग माथी दबाण करी एमा रसायन सेवनी माफ़त निक्डे छे अनि एमाथी रेस्टो तयार थाय छे हवे सिंथेटिक कपडु ए गणा प्रकारे वनाई छे तिना मुख्य तौन प्रकार छे एक सादू वनान, बीजू, फिल वनान, अनि तीजू, साथीन वनान आपड़े त्यारी तौप उपर जोई सु आग वना छे, अनि आप वर्प छे, वना, आने ताणा, आने वना वर्प अने व्यव, ताणा लंबायनी लिशाय मा हो य छे जयरे वना एक पच्छी एक, एना उपठी फसार थाय छे तेने साधू वनान केवामा आवे छे तो वणात मा अपड़े सिंठेटिक मा सादू वणात विशे जोई सुँं ते सादू अने खुबस सामन्य प्रकान वणात छे आडा दोरा एक पची एक उभा दोरामा वारा फट्ती उपर अने नीचे थी पसार थाई छे मुर्स्तलीन अने रेसम आ प्रकानना वणात ना उदाहरन छे फोटा मा अपड़े जोईू एमज सेंपल मा पण जोईू कि केवी रिते ताणा अने वाना एक बिजानी उपर जाए छे सादा वणात मा विविंग ना जुदा जुदा प्रकार छे पेलू छे प्लैन वीव, रीब वीव, बास्केट वीव, इर्रेग्यूलर बास्केट वीव आ बधा वीविंग विस्ते आपड़े प्रेक्टिकल मा जोई शूँ वीजू छे ट्विल वणात आ वणात मा वाणाना बब्बेतार अने ताणाना बब्बेतार बनने उपण नीचे पसार थाई छे आमा थी त्रास्मा लाइनों बने छे आ क्रम मा फेरफार करीने जुदा जुदा प्रकार ना कापड बने छे ट्विल मनात मा वीविंग ना जुदा जुदा प्रकार छे इवन लेप्ट हैं ट्विल वीव वीजू अन इवन लेप्ट हैं ट्विल वीव तीजू छे इवन और अन इवन लेप्ट हैं ट्विल वीव चोठू छे अन इवन वर्ग वेफ फेस्ट ट्विल्वीव अने पांच मुझे अन इवन वेफ्ट फेस्ट ट्विल्वीव सातीन वनात मां आ कापड मां चाथी पांच तार एक साथे मणाई छे तेमां ताणाना तार नीचे आवे छे अने एक वाणानो तार उपर जाए छे वाणाना तार वद्दू होई छे ताणाना तार तेमा वद्दू देखाई छे अने वाणानो तार तेमा एकक जुवा मडे छे आथी आ कापड चमक्तू देखाई छे सातीन वणात मा वीविंग ना जुदा जुदा प्रकार छे पेलू छे जिग जाक वीव, बीजु हनी कॉंब वीव, तीजु दाइमंड वीव, अने चोठु बर्ड आई वीव हवे आपडे सिंठेटिक कापड मा नाइलोन वीस से समझी सुँ नाइलोन रासायनी क्रियाथी बनावामा आवे छे, ते घणुज मजबोत अने वजनमा हलकू होई छे ते घणा रंगमा अने डिजाइनमा जोवा मडे छे, ते जल्दी मेलू थतु नथी, अने दोवामा घणुज सर छे तेने इस्ट्री करवानी जरूर रहती न थी, तेमा थी बनावेला कपडा लामबो समय तके छे किम्मत मा वीजा का अपड़कत था करता मोंगू छे, अबनी थी दूर राखो कारण के ज़़गी उठे छे ते पातडू होई छे, एतले साडी, नाइट्वेर बनावामा आवे छे, तेनी ओड़कमा ते, तेने बाड़ता जोट्थी दूर संको चाई अने पिगडे छे छुन्डी ना सकाई ते वार रेसा साथे तीपा रचे छे, वास आवती न थी नाइलोनना रेसाना रासाइनिक गुन्धर्मों, तीवर एसीड रेसानो नास करे छे, गलीचनी जरूर न थी ते सफेद रंगनो होई छे, उद्धाईनी असर थत्ती न थी, सुस्म जिवाणू असर कत्ता न थी, सुरिय फ्रकास रेसाने असर करे छे, रेसाने नबडु पाडे छे नायलोनना रेसाना प्राक्रुतिक गुन्धर्मों, सफेट कलनना नायलोनना रेसा जोवा मडे छे, ते खुबज मजबुत रेसा छे ओच्छु बेस सोसक छे, सरीननी गर्मी जाडवी राखे छे, नीचा उष्णतामाने इस्त्री करवी जो ये, दोवामा सरल छे हवे सिंठेटिक मा आपड़े विजो पोलिस्तर विशे जोईशूं, आ कापड मजबुत ओचु वेस सोसक, सरीननी गर्मी जाडवी राखे छे करतली पड़्टी नथी, उद्धाई औने फूग ने अवरोदे छे, गर्म करीने सैट करेल गड़ी विजोट जाडवी राखे छे मोटा भगना पोलिस्तर ने गर्म पाणी मा हाट द्वारा अथ्वा मसीन मा धोई सकाई छे पोलिस्तर ने ओड़क मा ते तेने बारता पिगडे छे औने संको चाई छे, वास आवती नथी औने कठ़ई रंगनी राख चोडे छे टेमा थी घणा बजन अने रचनामा कापणनी पुष्कड वेराइटी मडे छे उदाहरन रमत गमतना पहेर्वेस श्ट्रेना आंतर वस्ट्रो अने पड़दा थंडी रुटुमा एसीडनी असर थती न थी, परन्तु गरम रुटुमा असर करे छे बलीच नो उप्योग करवो नहीं, उदाहिनी असर थती न थी, सुस्म जिवानों नी असर 0.40 तका जेतली होई छे सुर्य प्रकास रेसाने असर करतु न थी, पोलिस्तर रेसाना प्राक्रुतिक मुंधर्म पोलिस्तर सफित कलना जोवा मडे छे, मजबूत रेसा छे, ओच्छू बेस सोसक छे, सरिन्नी गरमी जाडवे छे इस्त्री करवानी जरूर न थी, पोलिस्तर दोवामा सरण होई छे आथी, चौमासा जेवी रूटुमा पोलिस्तर कापणनों वद्धू प्योग करवामा आवे छे, ते जल्दी सुकाई जाई, सुकाई जता कापण छे आथी, चौमासा रूटुमा एने पेहरवामा वद्धू आवे छे हवे आपड़े एक पोलिस्तर कही रिते बने एनों वीडियो जोई सुँ झाल का आवे नावे दोए पने कापण ते टी कापणनों वद्धू करहे प्योध्या कोच्पण लंगन आटको झाल को आवे ँगल्लभंगे, ञदे हैं जएीध्यों पंज जावे इं पेक northern वज्दैंगे, पेहर एक वे यह आईू्यों झाल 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 झाल